हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel smart study 101 पर और मैं हूँ दिव्या वर्मा। तो जैसा कि आप लोगों ने अपना syllabus देखा ही होगा, BA semester 5 paper 2 में राजस्थानी शैली के कुछ टॉपिक पूछे जाएंगे, जिनमें से हमने कुछ टॉपिक कवर कर लिए हैं और कुछ अभी बचे हैं। तो उनमें से ही है एक मेवाड़ चित्र शैली, जिसके बारे में आज हम लोग पढ़ेंगे। इम्पॉर्टेंट शैली है, इसलिए ध्यान से पढ़िएगा और कॉपी पेन लेकर बैठिएगा, अपने नोट्स भी बनाते रहिएगा। और दोस्तों, अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर दीजिएगा और अपने साथियों के साथ में इसे शेयर भी कीजिएगा। और दोस्तों, हम आपकी सहायता करने के लिए टेलीग्राम चैनल पर भी उपलब्ध हैं, तो आप चाहें तो हमें वहां भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसकी लिंक मैं इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगी। देखिए, मेवाड़ शैली राजस्थानी चित्रकला के अंतर्गत ही आती है और राजस्थानी चित्रकला को चार भागों में बांटा गया है। पहली है मेवाड़ी शैली, दूसरी मारवाड़ी शैली, तीसरी हड़ौती शैली और चौथी ढूंढाड़ी शैली। तो आज हम लोग पढ़ेंगे मेवाड़ी शैली के बारे में या फिर मेवाड़ चित्रकला के बारे में। मेवाड़ चित्र शैली, तो सबसे पहले हम लोग इस शैली के नामकरण के बारे में पढ़ते हैं कि इसका नाम मेवाड़ शैली कैसे पड़ा।
यह राजस्थान की चित्रकला की मूल व सबसे प्राचीन शैली है। ठीक है, जो आपकी मेवाड़ चित्र शैली है राजस्थानी चित्रकला की सबसे मूल और सबसे प्राचीन चित्र शैली है। ठीक है, मेव अथवा मेर जाति के इस क्षेत्र में निवास करने के कारण इसे मेवाड़ एवं मेदपाट कहा जाता रहा। इस क्षेत्र में मेर जाति निवास करती थी। ठीक है, इसीलिए इस क्षेत्र की जो शैली थी उसको मेवाड़ शैली या मेदपाट कहा जाने लगा। ठीक है, कुंभलगढ़, चित्तौड़गढ़, मांडलगढ़ मेवाड़ के प्रसिद्ध किले हैं। विपत्तियों, बाधाओं और युद्धों की परवाह किए बिना धर्म, कला व संस्कृत की रक्षा के लिए प्रत्येक मेवाड़ी सदैव तत्पर रहा है। मेवाड़ शैली राजस्थानी चित्रकला की अमर धरोहर है। चलिए आगे देख लेते हैं। ऐतिहासिक पृष्ठभूमि। मेवाड़ चित्र शैली की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि के बारे में यहाँ पर जानते हैं। ऐसा कहा जाता है कि बापा रावल ने 728 में इस राज्य की नींव डाली, उन्हीं के वंशज महाराणा कहलाए। ठीक है, जो आपकी मेवाड़ चित्र शैली है उसकी नींव बापा रावल ने 728 में डाली थी और उन्हीं के वंशज महाराणा कहलाए थे। चित्रकला की सर्वाधिक प्राचीन शैली मेवाड़ को विकसित करने में महाराणा कुंभा का विशेष योगदान रहा। ठीक है, जो आपकी मेवाड़ चित्र शैली है उसको विकसित करने में सबसे ज़्यादा योगदान किसका रहा था? महाराणा कुंभा का। चलिए आगे देख लेते हैं।
राणा सांगा ने भी बाबर से युद्ध के मैदान में कभी हार नहीं मानी और उसकी पुत्रवधू मीराबाई ने कृष्ण भक्ति की ऐसी प्रेम धारा प्रवाहित की जिसका समस्त राजस्थानी संस्कृति व कला में अद्वितीय प्रभाव आया। ठीक है, जो मीराबाई थी वो राणा सांगा की पुत्रवधू थी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग महाराजा जगत सिंह प्रथम के बारे में। महाराजा जगत सिंह प्रथम के काल में मेवाड़ चित्रशैली का महत्वपूर्ण विकास हुआ। इस काल के प्रमुख चित्र ग्रंथ निम्नवत हैं। ठीक है, कौन कौन से चित्र ग्रंथ थे? तो साहबदीन चितेरे द्वारा 1628 में चित्रित रागमाला के 12 चित्र ही उपलब्ध हैं, जो राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली, भारत कला भवन वाराणसी और बोस्टन संग्रहालय अमेरिका में हैं। ठीक है, साहबदीन ने गीत गोविंद 1630 के भी चित्र बनाए। इस ग्रंथ के चित्र जोधपुर महाराजा संग्रहालय, प्रताप संग्रहालय, उदयपुर व कुमार संग्राम सिंह जयपुर के निजी संग्रहालय में हैं। ठीक है, कौन कौन से चित्र बनाए गए थे आपके राजा जगत सिंह प्रथम के समय में, ठीक है, वो यहाँ पर बताया गया है। साहबदीन चितेरे द्वारा ही प्रायः 1630 में चित्रित रसिक प्रिया एक ग्रंथ भी है जिसके इकतालीस चित्र ही उपलब्ध हैं। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। सूर सागर प्रायः 1640 जगदीश प्रसाद गोयनका संग्रह कोलकाता में है। जयपुर के जेम पैलेस से प्राप्त साहबदीन द्वारा चित्रित रागमाला प्रायः 1650 राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं महाराणा राज सिंह के बारे में। महाराणा राज सिंह जिनका टाइम क्या था सोलह सौ बावन से 1680, भी अपने पिता के समान ही महान कला प्रणेता सिद्ध हुए। ठीक है, रामायण का उत्तरकांड जो साहबदीन की सर्वश्रेष्ठ कृति है सोलह सौ तिरपन में यही चित्रित हुई। जो रामायण का उत्तरकांड है जिसका चित्रण किसने किया था? साहबदीन चितेरे द्वारा रामायण के उत्तरकांड का चित्रण हुआ था। ठीक है, और कब हुआ था? महाराणा राज सिंह के समय में ही। इस चितेरे का भ्रमर गीत उन्नीस सौ उनसठ का है जो प्रताप संग्रहालय व राष्ट्रीय संग्रहालय में है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं।
महाभारत भी राज सिंह के शासनकाल में चित्रित हुई। ठीक है, इसी काल में गीत गोविंद 1655 से 1660 चित्रित हुआ, जो अब कुंवर संग्राम सिंह संग्रह जयपुर में है। यही मेवाड़ की एक नई उपशैली नाथ द्वार का विकास हुआ। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। अब पढ़ते हैं महाराणा जयसिंह के बारे में। महाराणा जयसिंह 1680 से 1698 के काल में रामायण, महाभारत व भागवत के हजारों चित्र बने। गोवर्धन का चित्र विशेष प्रसिद्धि का है, जो 1680 का भारत कला भवन वाराणसी में संग्रहित है। ठीक है, जो गोवर्धन धारण चित्र है वह सबसे प्रसिद्ध चित्र माना गया है। ठीक है, जिसका चित्रण कब हुआ था? महाराणा जयसिंह के दरबार में। ठीक है, उन्हीं के समय में गोवर्धन धारण चित्र का चित्रण किया गया था, जो है कहाँ? महाराणा सॉरी जो इस टाइम भारत कला भवन वाराणसी में संग्रहित है। चलिए आगे देखते हैं। गीत गोविंद का तीसरा भाग इन्हीं के समय में चित्रित हुआ। ठीक है, महाराणा जयसिंह के ही समय में गीत गोविंद का चित्रण हुआ था, गीत गोविंद के तीसरे भाग का। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। महाराणा संग्राम सिंह। महाराणा संग्राम सिंह के शासनकाल 1710 से 1734 में गीत गोविंद के शेष चित्रों का कार्य पूरा हुआ। इस समय में जगन्नाथ चितेरा अपनी प्रसिद्धि पर था। ठीक है, इनके समय में कौन सा चितेरा था? जगन्नाथ। ठीक है, इसके द्वारा बिहारी सतसई 1719 व सुंदर श्रृंगार 1726 जैसे महत्वपूर्ण ग्रंथ लिखे। इस समय के चित्रों पर मुगलिया प्रभाव हावी हो गया था। चलिए आगे देखते हैं। महाराणा जगत सिंह द्वितीय। महाराणा जगत सिंह द्वितीय 1734 से 1751 महाराणा संग्राम सिंह का पुत्र था। ठीक है, महाराणा जगत सिंह द्वितीय महाराणा संग्राम सिंह का ही पुत्र था। इन्होंने मुल्ला दो प्याजा, पृथ्वीराज रासो, मालती माधव, गजेंद्र मोक्ष जैसे ग्रंथों को चित्रित करवाया। ठीक है, अब पढ़ते हैं महाराणा भीम सिंह के बारे में। इनके समय में चित्रों का निर्माण कार्य बहुत बढ़ गया था। कृष्ण विलास राजमहल, अम्ब माता मंदिर, जग मंदिर, पिछोला झील के मध्य अवस्थित।
जगमहल, बापना हवेली, रामद्वारा, धाबाई, धाबाई जी की हवेली, कोठारी जी की हवेली, पिपलिया हवेली, दौलत राम, बारहट, पानेरी, गणेश लाल की हवेलियाँ व भवन में एक लिंग मंदिर में अच्छे चित्रों का निर्माण हुआ था। ठीक है, महाराणा भीम सिंह के समय में इन सारे चित्रों का चित्रण कार्य कराया गया था। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं मेवाड़ चित्रशैली की विशेषताएं। अब हम लोगों को देखना है कि मेवाड़ चित्रशैली में कौन-कौन सी विशेषताएं थीं। ठीक है, चलिए देखते हैं। प्रारंभिक मेवाड़ शैली में गुजरात व मालवा शैली का प्रभाव देखने को मिलता है। ठीक है, जो आपकी प्रारंभिक माल मेवाड़ शैली है उसमें गुजरात और मालवा शैली का प्रभाव देखने को मिलता है। बाद वाले चित्रों में रंगों का सूफियानापन, कहीं-कहीं छाया प्रकाश व चेहरों में सौष्ठव आया है। नारी चित्रण में मीनाकृति आंखें, दोहरी चिबुक, छोटा कद, आभूषणों की आभूषणों से वेणी तक नीचे लटक लटकी हुई बनी है। ठीक है, जो यहाँ पर नारी आकृतियाँ बनाई गई हैं उनकी आंखें कैसी हैं? मीनाकृति, दोहरी चिबुक है और उनका कद छोटा है। ठीक है, आभूषणों से वेणी कमर तक नीचे लटकी हुई बनाई गई है। चलिए आगे देखते हैं। पुरुष आकृति गठीली, मूछों से युक्त, विशाल नेत्र वाली तथा सुंदर पगड़ी से सुशोभित बनाई गई है। ठीक है, यहाँ चित्रतल को घटना की सुविधा के अनुसार कई खंडों में विभक्त किया गया है और उस घटना को कई संयोजन खंडों में संजोया गया है। चलिए आगे देखते हैं। प्रथम खंड में एक नायिका श्रृंगार करती हुई तथा दूसरे खंड में प्रियतम की प्रतीक्षा करती हुई बैठे या खड़ी दिखाई गई है और इसी चित्र के तृतीय खंड में परिचारिकाएं मुख्य द्वार के सामने बाहर बैठी हुई हैं। ठीक है, यहाँ पर जो चित्र बनाए गए हैं वो तीन खंडों में विभाजित करके बनाए गए हैं। ठीक है, पहले खंड में नायिका श्रृंगार करती हुई बनाई गई है, फिर उसी नायिका को दूसरे खंड में प्रियतम की प्रतीक्षा करते हुए दर्शाया गया है और तीसरे खंड में परिचारिकाएं मुख्य द्वार के बाहर बैठी हुई बनाई गई हैं। ठीक है, यहाँ के चित्र पौराणिक कथाएं, भागवत, सूरसागर, नायक नायिका भेद, राग रागिनी, बारहमासा, बिहारी सतसई, लोक कथाएं एवं कृष्ण लीला संबंधी आदि विषयों पर आधारित हैं। ठीक है, चलिए आगे देख लेते हैं महत्वपूर्ण बिंदु। अब कुछ महत्वपूर्ण बिंदु के बारे में यहाँ पर चर्चा करते हैं।
गीत गोविंद आख्यायिका एक अन्य सचित्र ग्रंथ है जो मेवाड़ के गोगुंदा नामक स्थान पर चित्रित हुआ। ठीक है, मेवाड़ चित्रशैली का सर्वप्रथम उजला रूप हमें 1540 का विल्हण कृत चौर पंचाशिखा ग्रंथ के चित्रों में देखने को मिलता है। ठीक है, यह ग्रंथ प्रतापगढ़ में चित्रित हुआ बताया जाता है। ठीक है, ये यहाँ पर कुछ मुख्य मुख्य बिंदु हैं जिनको आप लोग ध्यान से पढ़िएगा और याद रखिएगा। चलिए आगे देख लेते हैं। पंद्रह सौ बानवे में चित्रित ढोला मारू ग्रंथ काफ़ी इंपॉर्टेंट है, राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में सुरक्षित है।
तो फिर ठीक है दोस्तों, आज के लिए बस यहीं तक। आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने साथियों के साथ में इसे शेयर भी कीजिएगा। हमारे साथ जुड़ने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा ताकि मैं जैसे ही नेक्स्ट वीडियोस अपलोड करूं आपके पास नोटिफिकेशन तुरंत पहुंच जाए। फिर मिलते हैं दोस्तों ऐसे ही किसी नई वीडियो के साथ, तब तक आप जुड़े रहिए हमारे साथ। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।